ड्यू एसोल ने अपने एडमिट कार्ड रिलीज़ कर दिए हैं। जी हाँ, जो स्टूडेंट अब की बार असाइनमेंट के बेस पे प्रमोट हो रहे हैं उनके असाइनमेंट को लेकर जो है एडमिट कार्ड रिलीज़ कर रहे हैं अभी फ़िलहाल में। तो चलिए जान लेते हैं इस वीडियो में कि आप जो है अपना SOL की वेबसाइट से कैसे डाउनलोड कर सकते हो अपना एडमिट कार्ड यानी कि SOL hall ticket, और इसी के साथ साथ जानेंगे असाइनमेंट को लेकर क्या क्या गाइडलाइन रिलीज़ करी है SOL ने। तो वीडियो अंत तक जरूर देखते रहिए, वीडियो बहुत हेल्पफुल होने वाली है। तो देखिए दोस्तों, इसके लिए आपको स्टूडेंट लॉगिन वाले बटन पर टैप करना होगा, ठीक है। जैसे इस पर टैप करोगे आपको यहाँ पर अपना SOL रोल नंबर और अपना बारकोड फिल कर देना है। यहाँ पर जब अपना बारकोड वगैरह फिल कर दोगे तो लॉगिन वाले बटन पर लॉगिन कर दीजिए। आपके सामने इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पर आपका नाम आ जाएगा, फोटो, और जैसा कि यहाँ पर सबसे ऊपर जो नोटिस लिखा हुआ है यही है, UG admission ticket for assignment base evaluation 2020 click है, यानी कि आपका हॉल टिकट रिलीज हो चुका है। असाइनमेंट के बेस पे जो स्टूडेंट अब की बार प्रमोट हो रहे हैं अभी फिलहाल में उनका हुआ है। और ज़्यादातर मुझे ये भी देखने के लिए मिला है जो हमारे फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं, जो ठीक है फर्स्ट और सेकेंड सेमेस्टर के, उनका ही अभी असाइनमेंट को लेकर हॉल टिकट रिलीज़ करा है। जो हमारे सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हैं उनके जो असाइनमेंट हैं अभी लेट स्टार्ट होंगे, यानी कि जहाँ तक है तीस तारीख से स्टार्ट होने, इसलिए उनके जो हैं थोड़ा और लेट करेंगे, दो तीन दिन बाद आ जाएगा। पहले जो है इन्होंने रिलीज़ करा है फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंटों का, ठीक है। तो यहाँ पर अपना इस पर क्लिक कर लेना है चेक करने के लिए, ये थोड़ा सा समय लेगा, इसके बाद खुल जाएगा। देखिए इस प्रकार का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पर लोड होने के बाद admission ticket for assignment base evaluation 2020, यहाँ पर आपका करंट सेशन आ जाएगा 2019-20 का। यहाँ पर आपका नाम, फादर्स नेम और कोर्स नाम और एड्रेस, यहाँ पर एग्जाम टाइप और आपका एग्जाम रोल नंबर, ठीक है। एग्जाम रोल नंबर देखिए मैं आपको जूम करके दिखा दूं तो इस प्रकार से आएगा लिखा हुआ। देखिए एग्जाम रोल नंबर ही आपको डालना है अपने असाइनमेंट जब आप फिल करोगे, ठीक है। सबसे ऊपर जो आपको भरनी है डिटेल गाइडलाइन के अनुसार SOL का जो एग्जाम रोल नंबर है वो वाला यहाँ पर आपको फिल करना होगा, जो आपके एडमिट कार्ड में नहीं होता है, एडमिट कार्ड कह रहा हूँ, आईडी कार्ड में जो आपका नहीं होता है। यहाँ पर देखिए सबसे नीचे फिर आके आपकी सब्जेक्ट लिस्ट आ जाती है, ठीक है। कौन कौन से आपको असाइनमेंट देने हैं, स्टार्ट डेट क्या है, यहाँ पर आपकी डेट शीट भी आ जाती है इसी में ही एडमिट कार्ड में, और आपकी लास्ट डेट आ जाती है कि आपको इस तारीख तक जो है अपने छः बजे तक जो है शाम के वो जमा कर देने हैं। और यहाँ पर इनके सारे सब्जेक्ट आए हुए हैं, जैसे यहाँ पर जिन इनके सब्जेक्ट हैं। और यहाँ पर हम इंस्ट्रक्शन पढ़ लेते हैं जो गाइडलाइन है असाइनमेंट को लेकर। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर बताया गया है कि आपकी जो असाइनमेंट के अंदर जो चीज़ें हैं वो मेल खानी चाहिए जो आप अपना असाइनमेंट जो है अपलोड करोगे, ठीक है। यानी कि जिस सब्जेक्ट का आप असाइनमेंट अपलोड कर रहे हो वो आपके असाइनमेंट के अंदर वो सब्जेक्ट होना चाहिए उसका कोड सहित। यहाँ पर बताया गया है सेकंड पॉइंट में यदि जो है कुछ भी दिक्कत वगैरह होती है तो वो SOL की जो वेबसाइट पे हमारी डेट शीट रिलीज़ करी गई है उसके अंदर जितनी भी चीज़ें हैं वो मानी जाएंगी, ठीक है। अंतिम फैसला उसी के हाथ में होगा जो हमारा SOL की वेबसाइट पे अपलोड किया गया है कंटेंट। और इन्होंने थर्ड पॉइंट लिखा है कि सभी कैंडिडेटों को सलाह दी जाती है कि वो सभी निर्देशों के बाद जो है टिकट प्राप्त करें, यानी कि जो आपका ये एडमिट कार्ड है, ये सारे निर्देश आपको भी पढ़ लेने हैं इसी तरह से। मैं तो यहाँ पर आपको पढ़ के बता रहा हूँ वैसे, ठीक है। और यहाँ पर देखिए बताया गया है कि यदि आपको इस अपने हॉल टिकट में कुछ भी कहीं भी दिक्कत होती है तो उसके लिए यहाँ पर एक ईमेल आईडी प्रोवाइड करवा रखी है उन्होंने, grievance exam twenty twenty at the rate S O L dot D U dot A C dot in, ठीक है, G R I E V A N C E E X A M exam twenty twenty at the rate S O L dot D U dot A C dot in, इस पर आप ईमेल कर सकते हो। इसका ईमेल आईडी का जो मैं डायरेक्ट जो लिंक है वो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको प्रोवाइड करवा दूंगा। और यहाँ पर देखिए यही चीज़ लिखी गई है। और देखिए यहाँ पर बताया गया है ये जो आपका एडमिट कार्ड है ये उन्हीं के लिए रिलीज़ है जो अभी फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर के स्टूडेंटों ने जो जिन्होंने 2019 में अपना एडमिशन लिया है, ठीक है, वो ही देंगे। और माननीय उच्च न्यायालय के निर्देशों के अनुसार ये आयोजित किया जा रहा है। जैसा कि आपको पता ही होगा, असाइनमेंट बेस के आधार पे आपको परीक्षाओं पर मूल्यांकन के आधार पे आपको नंबर मिलेंगे आपके रिजल्ट में, ठीक है। और यहाँ पर बताया गया दिल्ली विश्वविद्यालय यानी कि दिल्ली यूनिवर्सिटी ने यह जो निर्णय लिया है महामारी कोविड नाइन्टीन के कारण लिया है, 2019 और 20 के लिए लिया है केवल। जो हमारे सेकंड ईयर के स्टूडेंट हैं जो हमारे ई आर के लिए दे रहे हैं या इम्प्रूवमेंट के लिए या बैक आई है उनकी सेकंड ईयर में, फर्स्ट ईयर में, और वो सेकंड ईयर में इस दौरान हैं, तो देखिए उन्हें जो है अपने लास्ट वाले ईयर में जो है आगामी जो उनकी साल आएगी, आने वाली जो साल है थर्ड ईयर, उसमें आपको वो वाला एग्ज़ाम देना होगा। यहाँ पर देखिए अगला पॉइंट बताया गया है कि आठवां पॉइंट के अंदर हम बात करें कि स्टूडेंटों को अपने असाइनमेंट पर जो है कोई दो प्रश्न लिखने होंगे, ठीक है, जितने भी वहाँ पर क्वेश्चन होंगे ये नहीं मैं आपको बता सकता कि कितने क्वेश्चन होंगे, पर उसमें से जो है दो प्रश्न के उत्तर आपको लिखने होंगे। सभी प्रश्नों के अंक जो है बराबर होंगे, यहाँ पर ये बता दिया गया है, ठीक है। कितने कितने नंबर होंगे वो आपके सब्जेक्ट पे डिपेंड करता है। पेपर के लिए अलग अलग पुस्तिकाओं का उपयोग करना होगा, ठीक है। आपको जो वो है ए फोर साइट की जो सीट लोगे आप अपनी, उनको जो है जैसे मान लीजिए आपका असाइनमेंट जो है पंद्रह पेजों में एक असाइनमेंट आ गया तो दूसरा पंद्रह पेजों का अलग बनाइएगा, ऐसे नहीं कि सारे एक में अटैच करके दे दोगे, ठीक है। अलग अलग सब्जेक्ट का अलग अलग फिल करना होगा। प्रश्न पत्र डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर इंस्ट्रक्शन है, जरा इन्हें पढ़ लेते हैं। तो देखिए सभी स्टूडेंटों को दिया गया है कि SOL की वेबसाइट पे उपलब्ध हो जाएंगे SOL के आपके क्वेश्चन पेपर जो आपके असाइनमेंट के, और ए फोर सीट पर आपको लिखना है। ए फोर सीट का आकार एक तरफ लिखा जाना चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। देखिए दूसरी तरफ क्यों नहीं कहते कि एक तरफ लिखिए, दूसरी तरफ लिखो, जब आप उसको स्कैन करोगे ना तो कहीं ना कहीं आगे की छपाई पीछे आ जाती है और पीछे की छपाई आगे आ जाती है, तो काफ़ी दिक्कत हो जाती है। इसलिए एक तरफ लिखना और असाइनमेंट को जो है आप स्कैन करके पीडीएफ बना के उसे अपलोड कर देना है, ठीक है। यदि आपको असाइनमेंट को पीडीएफ नहीं बनाना आता है तो इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में बता देना, हम आपका पीडीएफ जो बना के दे देंगे, हमें व्हाट्सएप पे शेयर कर देना। और देखिए यहाँ पर बताया गया है कि विद्यार्थी जो है अपने उत्तर लिखने के लिए काले या नीले पेन का ही उपयोग करेंगे, इस बात का, और जो है आप स्केच वगैरह ब्लू या ब्लैक ही ले सकते हो, इस बात का भी ध्यान रखना। कलर मेट ना यू, नहीं यूज़ करना, ना ही कलर मेट जो है आप अपना पेज यूज करना, केवल वाइट पेपर ही होना चाहिए, क्योंकि जब आप स्कैन करते हो ना तो वो वाइट हो जाता है।
यहाँ पर देखिए बार बार इंस्ट्रक्शन दिया गया है कि SOL का रोल नंबर और अपना जब आप असाइनमेंट तैयार करोगे वहाँ पे SOL रोल नंबर भरना होगा आपको, ठीक है, और अपना एग्जाम रोल नंबर, अपना unique paper code, unique paper code देखिए आपका उसी में ही दिया होता है, जैसा कि मैं आपको यहाँ दिखा दूँ। जैसे देखिए तो देखिए इनका एडमिट कार्ड पे यहाँ पर यूनिक पेपर कोड लिखा हुआ है जब सब्जेक्ट लिस्ट है जहाँ पर, तो जैसे कि मैं यहाँ पर आईजीपी का इनका लिखा हुआ है, मैं इसको बताऊँ तो बासठ बत्तीस बारह जीरो एक इनका आईजीपी का पेपर कोड है ये। तो इसी प्रकार से वो आपका पेपर कोड जो है यूनिक पेपर कोड बोलते हैं इसे, यूसी। तो यहाँ पर देखिए आगे बताया गया यूनिक पेपर कोड लिखने के बाद आपको आंसर शीट में ये सारी चीज़ें अटैच कर लेनी है, स्टूडेंटों को अपने साइन कर लेने हैं अपने एवरी पेज पे, यानी कि हर पेज पे आपको सबसे नीचे बॉटम दे रखा है, ठीक है, नीचे वाले लाइन पे अपने साइन कर लेने हैं और लास्ट की जो दो तीन लाइन है उन्हें खाली छोड़ देना, कभी इसमें भी घिच पिच कर दो आप। तो देखिए यहाँ पर बताया गया उत्तर पुस्तिका को कैसे अपलोड करना है, तेरहवां पॉइंट ये बता रखा है कि आपको देखिए पीडीएफ को स्कैन करना है, मैंने आपको बता दिया। यदि आपको स्कैन नहीं करनी आती है या वीडियो देखना चाहते हो तो जब भी कमेंट बॉक्स करके बता देना, वरना हाँ आपकी जो है पीडीएफ हम बना के दे देंगे, इसलिए मैं आपसे कह रहा हूँ आप कमेंट कर देना और अपना जो है हमारा शेयर कर देना अपना कंटेंट पेज हमारे व्हाट्सएप नंबर पर। देखिए यहाँ पर बताया गया उत्तर पुस्तिका स्कैन करके आपको अपलोड करनी है, अंतिम लास्ट डेट जो आपको दे, जो भी दे रखे है उसके छः बजे से पहले पहले। ऐसा कहने का मतलब यही नहीं कि आपको लास्ट छः बजे ही अपलोड करनी है सारी चीज़, एक दिन पहले अपलोड कर दीजिएगा, वो ज़्यादा बेस्ट रहेगा, ठीक है, वरना काफ़ी ज़्यादा एरर आएगा और काफ़ी दिक्कत हो जाएगी आपको। पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के स्टूडेंटों को अधिक टाइम दिया जाएगा, ठीक है, यहाँ पर जैसा कि दे रखा है। और, और यहाँ पर जो हमारे SOL के, के लिए यहाँ पर जो हमारे पीडब्ल्यू के डी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं जो स्टूडेंट दिव्यांग कैटेगरी के लिए, उनके लिए इंफ्रास्ट्रक्चर की सुविधा उपलब्ध की गई है नॉर्थ और साउथ कैंपस में। यहाँ पर देखिए, और हमारा केशवपुरम में और मोतीबाग स्टडी सेंटर में ये सुविधा दे रखी है, आप वहाँ पे जाके जो है अपना असाइनमेंट जो है फिल करवा सकते हो, स्कैन वगैरह करवा सकते हो जाकर। पेपरों की कुल संख्या की यदि हम बात करें तो यहाँ पर बताया गया विद्यार्थियों को प्रवेश पत्र पर प्रवेश के समय दिए गए जो विकल्प हैं उसी के ही उत्तर अपलोड करने हैं, इस बात का ध्यान रखना। School of open learning Delhi university के समय समय पर जारी किए गए असाइनमेंट आधारित संबंधित विभिन्न अधिसूचनाओं को उल्लेखित दिशा निर्देश विद्यार्थियों की सख्ती से पालन किया जाएगा। यानी कि जो, जो भी इंस्ट्रक्शन देगी SOL, ठीक है, du SOL जो भी इंस्ट्रक्शन देगी आपको उसका पालन करना होगा। इसके बाद आपको यहाँ पर ये सारा प्रिंट कर लेना है, यदि आप प्रिंट करना चाहो इसको प्रिंट रख लीजिए। आई होप कि आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी, तो इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। यदि आपको पीडीएफ नहीं बनाना है इसके लिए मैंने आपको बता दिया क्या करना है आपको, ठीक है। वीडियो चाहते हो तो वीडियो के लिए बता देना कमेंट बॉक्स में, यदि आप हमसे बनवाना चाहते हो तो जब हमें शेयर कर देना। तो इस वीडियो को लाइक कर देना, मैं आपसे यही चाहत करूंगा। अपने मित्रों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। हम ऐसे चैनल पर वीडियो अपलोड करते रहते हैं, तो आप चेक कीजिए आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब किया है नहीं किया, नहीं किया तो दोस्तों इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा और इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा, क्योंकि और मित्रों के साथ जो है जब वीडियो शेयर होती है तो उनको भी समझ में आ जाएगा कि गाइडलाइन क्या है du SOL ने जो ऑफिशियल रूप से रिलीज़ करी हैं। तो आप देख रहे थे Thanks To Polity आशीष गौतम के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। Thank you.